Cricket की इनसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें FLAME MEDIA और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले क्रिकेट की एक्सक्लूसिव खबरें। भारत दिल्ली वनडे हारकर सीरीज भी गंवा चुका है और फैंस टीम इंडिया को कोस रहे हैं। लेकिन इस मैच में भारतीय बल्लेबाजी के दौरान सातवें ओवर में रोहित शर्मा के साथ कुछ ऐसा हुआ जिससे सबकी सांसें थम गई। तो क्या हुआ हिटमैन रोहित शर्मा के साथ, आपको बताएंगे, आप कमेंट जरूर करें। ऑस्ट्रेलिया के लिए पैट कमिंस बॉलिंग कर रहे थे और ओवर की चौथी बॉल पर रोहित शर्मा कमिंस के सामने थे। कमिंस ने बॉल पटकी हुई फेंकी और बॉल की रफ्तार भी एक सौ अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे की थी। बॉल सीधे जाकर रोहित शर्मा को लगी। पहले लगा कि बॉल रोहित के चेहरे पर लगी है क्योंकि रोहित ने कुछ ऐसा ही रिएक्शन दिया था। रोहित अचानक से असहज हो गए और रोहित ने ग्लव्स खोल लिए, लेकिन जब रिप्ले देखा गया तो साफ दिख रहा था कि बॉल रोहित की चेस्ट में लगी थी और रोहित शर्मा बॉल के लगते ही बिलबिला उठे थे। रोहित की ऐसी हालत देखकर पूरा स्टेडियम सन्न हो गया और रोहित के लिए दुआ करने लगा। हालांकि कुछ देर बाद रोहित ने खुद को संभाला और ग्लव्स पहने, लेकिन कुछ देर के लिए मैदान में सन्नाटा हो गया। हालांकि रोहित ने इस मैच में अर्धशतक जरूर लगाया, लेकिन वो टीम को जिता नहीं पाए। तो आप भी इस पर कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दें। FLAME MEDIA report.